क्या ईश्वर सिंह कांग्रेस में शामिल होने जा रहे हैं? Khabrain Abhi Tak पर उन्होंने स्पष्ट तस्वीर दे दी है। बेशक दूसरे चैनल्स आपको कह रहे हो, सूत्रों के हवाले से खबर है, लेकिन हम आपको स्पष्ट बता रहे हैं कि वो कांग्रेस में शामिल होने जा रहे हैं। Khabrain Abhi Tak से खास बातचीत करते हुए बताया गया है कि दो या तीन दिन में कांग्रेस में वो शामिल हो सकते हैं। ईश्वर सिंह ने यह भी कहा कि मैं परिवार समेत कांग्रेस में शामिल होऊंगा। जेजेपी छोड़ने का कारण बातों ही बातों में बता दिया, दुष्यंत चौटाला पर निशाना साधा और ये दावेदारी पेश कर दी कि उनका बेटा आने वाले वक्त में चुनाव लड़ेगा। तो क्या कांग्रेस पार्टी के टिकट चाहते हैं अपने बेटे के लिए ईश्वर सिंह? सवाल है, लेकिन ये खास बातचीत सुनिए, हमारे संवाददाता राजा पटेल ने उनसे कई सवाल किए।
सर, हरियाणा की जनता ये जानना चाहती है, क्योंकि आप राज्यसभा रहे और केंद्र में भी आपका प्रतिनिधित्व रहा, हरियाणा के सीनियर लीडर हैं, तो क्या आप इस बार विधानसभा चुनाव लड़ने जा रहे हैं या आपका बेटा चुनाव लड़ेगा?
नहीं, मैं नहीं लड़ता, लड़का लड़ेगा रणधीर सिंह, वो कॉम्पिटेंट है और पुत्रवधु भी है, वो मौजूदा चेयरमैन भी है म्यूनसिपल कमेटी चीका की।
हरियाणा में सर जो माहौल है, क्योंकि विधानसभा चुनाव का बिगुल बज चुका है, हरियाणा में जो माहौल है आप किस तरीके से देखते हैं, किस आ, आ, जो पार्टी है, किस पार्टी के पक्ष में ये माहौल आप देखते हैं? क्योंकि कांग्रेस बड़ा बड़ा दावा कर रही है कि हम आ, सरकार बनाने जा रहे हैं, बीजेपी कह रही है कि हम तीसरी बार सरकार बनाने जा रहे हैं।
लोग जो है ना, झुकाव कांग्रेस की ही तरफ है, बदलाव भी लोग चाहते हैं और बदलाव की वजह से नेचर भी बदलती है और लोगों कांग्रेस की नीति भी ठीक है, गरीब के हित में भी है, सबके हित में है। तो इसमें कोई जो आपने मेरे से पूछा अभी किसके हित में, कांग्रेस के हित में है लोग वक्त, तो
कांग्रेस के हित में है आप बता रहे हैं हरियाणा विधानसभा चुनाव पर। जो दुष्यंत चौटाला से हमारी परसों बात हो रही थी, कह रहे चाहे कांग्रेस आ जाए चाहे बीजेपी आ जाए, ताला जेजेपी ही खोलेगी।
ये मैं क्या जवाब दूँ इस बात का, सारे लोगों ने जवाब दे दिया, फिर भी कसर रहेगी जो है कोई जवाब की।
वो तो कॉन्फिडेंट है कि हरियाणा की जनता जेजेपी।
वो कभी कहते हैं, कहेगा कोई से, वो तो कॉन्फिडेंट है उनका, तो आपने पूछना था भी कैसे आएगी ये तो बताइए। एमएलए तो तेरे पास सारे आस्ते से चले गए, उस पर बताओ तो कैसे आएगी, वो तो आपने पूछना चाहिए था, मेरी बजाय उसी को पूछते हैं ना ये सवाल।
हमने तो पूछा था उनसे, कह रहे कि हम हम भी सरकार बनाएंगे, हमारे भी नब्बे के नब्बे जो उम्मीदवार
कह रहा हूँ कि जो पहले वाले थे वही तो संभव नहीं, ना भी सरकार बनाएंगे और सरकार का दावा करेंगे, पर बनी बनाई सरकार थी वो तो पहले, तो दस आदमी थे साथ, वो चले नहीं। हो सकता है पार्टी की नीतियों के ऊपर जो है जो भी फैसले लिए वो सहमति के साथ ना हुए हों या लागू ना करें उन्होंने अपनी, क्योंकि रीजनल पार्टी का ऐसे ही होता है।
सर, रीजनल पार्टी की यहाँ पर बात निकलकर सामने आ रही है, क्या लगता है विधानसभा चुनावों में क्या जो जनता है, जो वोटर है, वो अब नेशनल पार्टियों की तरफ रुख करने लग गया है?
थोड़े में मैंने जाना नेशनल पार्टी देश को चलाने में सक्षम है। नेशनल पार्टी ही जो जो देश की दिशा बदलती है, दिशा अपनाती है। रीजनल पार्टी कभी देश के अंदर जो है ना दिशा दशा नहीं बदलती, तो तो स्टेट लेवल तक सीमित कर रह जाती हैं। स्वास्थ्य, शिक्षा जो आम मानव हित की है, स्वास्थ्य और शिक्षा दोनों ही उसकी हैं, इसलिए।
बहुत बहुत धन्यवाद सर Khabrain Abhi Tak से बातचीत करने के लिए। तो ये थे विधायक ईश्वर सिंह जो कि तमाम मुद्दों को लेकर Khabrain Abhi Tak से खास बातचीत कर रहे थे। मेरे सहयोगी लक्ष्य के साथ राजा पटेल, दिल्ली, Khabrain Abhi Tak.